हेलो, तो कैसे हो आप लोग? होप सो सब बढ़िया होगे, मज़े में होगे और एंजॉय कर रहे होगे। आज का जो वीडियो होने वाला ना वो बहुत मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज मैं कुछ नई नई अनाउंसमेंट करने वाला हूँ आप लोग से रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहली अनाउंसमेंट तो ये है कि मैंने एक टीम बिल्डअप कर ली है सिर्फ आप लोगों के लिए, आपके जॉब के लिए और आपके ही यानी ग्रूमिंग के लिए। तो सबसे पहला जो मैंने आज आपके लिए लाया हूँ चीज़ें, वो है कंसल्टेंसी फॉर्म लाया हूँ, ठीक है। आप लोगों को प्रॉब्लम जाती थी कि आप अनुराग से कांटेक्ट कैसे करूँ, मुझसे प्रॉब्लम जा यानी कांटेक्ट जा करने में प्रॉब्लम होती थी। कई लोगों के मैं रिप्लाई कर देता था, कई लोगों के नहीं कर पाता था, क्योंकि मैं भी भाई एक इंसान हूँ और मैं अकेला काम करता था। अभी मेरे पास दो बंदे मैंने हायर किया हूँ, तो उनको मैंने एज अ सैलरी बेस पे हायर किया हूँ, तो वो लोग भी आपके लिए काम करेंगे आज से। तो आपको जो भी प्रॉब्लम होती है प्लीज़ आप एक डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे एक लिंक मिल जाएगी आपको गूगल फॉर्म की, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ कि वो किस तरीके से काम करता है गूगल फॉर्म, ठीक है। तो दो मिनट, हाँ, मैं आपको बता देता हूँ वो गूगल फॉर्म आपके लिए काम कैसे करेगा, ठीक। आप देख सकते हैं वहाँ मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ में शेयर किया जाएगा, तो आपको होप सो दिख रही होगी। कंसल्टेंसी फॉर्म है ये, पूरा मैंने आपके लिए किया हूँ। यहाँ पे आपको ईमेल डालना है, अपना नेम डालना है, नंबर डालना है, आपको जो भी टाइम स्लॉट चाहिए बात करने के लिए मुझसे, या फिर आपको कोई भी क्वेश्चन मेरे से पूछना है तो उसके लिए आपको कोई भी टाइम स्लॉट चाहिए, आप मेरे वो time slot, date, time select कर सकते हो। देन सबमिट क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप सबमिट करते हो यहाँ पे एक पेमेंट की लिंक आएगी, ठीक है, रेजर पे की। इसमें जाके आपको फिफ्टी रुपीज़ का एक छोटा सा अमाउंट पे करना है, अपना नाम, नंबर और ईमेल आईडी, ताकि हम क्रॉस वेरीफाई कर सकें कि आपने गूगल फॉर्म भी सबमिट किया और आपकी पेमेंट भी हमारे पास रिसीव हुई है। आपके जो जैसे ही अगर ये होता है तो फिर मैं आपके लिए यानी आपसे मैं बात करने के लिए हो जाता हूँ। तो जूम मीटिंग हो चाहे कॉल हो, मैं आपको दोनों पे मिल सकता हूँ, अवेलेबल हो जाऊँगा आपके बताए हुए टाइम पे। इसमें क्या आपको क्या बेनिफिट है कि अगर आपका सेल नहीं हो रहा है या फिर आपको प्रॉब्लम एचआर रिलेटेड आ रही है या फिर जॉब से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, byjus से रिलेटेड है या फिर कोई भी दूसरी जॉब से रिलेटेड है, byjus की तो मैं सारी यानी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता हूँ, उसमें कोई इशू नहीं होता है, ठीक है। तो जो भी आपको रिलेटेड प्रॉब्लम है मैं सारी सॉल्व करूँगा। कई सारे मेरे ऐसे फ्रेंड्स अभी बन चुके हैं इंस्टाग्राम पे भी जिनकी मैंने प्रॉब्लम शॉर्ट शॉर्ट आउट कराऊंगा। तो आ, आप भी इसके लिए देख सकते होगे इफ़ अगर आप इंटरेस्टेड हो, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो कि कमेंट सेक्शन में जितने ज़्यादा कमेंट के मैं आंसर कर सकूं मैं करता हूँगा। साथ ही साथ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो और लाइक कर देना वीडियो को अगर ये अच्छा लगता है, ठीक है। अभी मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ अपनी Salary Slip byjus की, ठीक है। तो चलिए वो डिस्कस करते हैं। इसी तरीके से इसमें आपको पेमेंट करना है और आपको हर चीज़, यानी अगर आपकी अभी सेल्स नहीं हो पा रही है, कभी प्रॉब्लम जा रही है सेल्स होने में, ठीक है, अभी आप सेल्स नहीं कर पा रहे हो, ट्रेनिंग में हो और आपका सेल नहीं हुआ है, आपकी पिच सही नहीं बैठ रही है, आपको ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं कि पिच में प्रॉब्लम जा रहा है, दूसरा सही काम कर रहा है, आप सही काम क्यों नहीं कर पा रहे हो, आपका मैनेजर आपसे अगर खुन्नस निकाल रहा है, आप मेरे से सारी चीज़ें डिस्कस कर सकते हो, हर चीज़ का सॉल्यूशन दूंगा, इवन मैं एचआर तक का सॉल्यूशन आपको दूंगा, ठीक है। तो आपको जिस भी चीज़ के चाहिए होगा डिस्क्रिप्शन में बता देना, सॉरी, अ, कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर नहीं हो पा रहा है, अगर मैं आंसर नहीं दे पा रहा हूँ किसी वजह से, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके जो लिंक है उस पर पे करके आप मेरे से वन ऑन वन भी बात कर सकते हो, ठीक है। अभी चलिए मैं बता देता हूँ, ये मेरा आपको ना ट्रेनिंग पीरियड की सैलरी बता देता हूँ, ठीक है। पहले यानी byjus में कितनी आई थी मेरी ट्रेनिंग पीरियड में, हम लोगों को जो दे रहे थे ना पैसा byjus से, वो मिल रहा था thirty seven thousand five hundred rupees stipend, ठीक है। साथ में छः हज़ार रुपये जो था वो रिलोकेशन था, मैं रिलोकेट हुआ था तो मेरे को छः हज़ार रुपये भी ऊपर से मिला था, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो बेसिक था मेरा twenty one thousand two two hundred fifty rupees था, ठीक है। बेसिक ए आर ए जो था वो दो हज़ार, अ, two thousand fifty six rupees था। ये सब कैलकुलेट करने के बाद में जो हम लोग का स्टैंडर्ड अमाउंट बनता था वो twenty three thousand two hundred rupees था, ठीक है। ये स्टैंडर्ड अमाउंट था। फिर इसमें मेरे को ना कई सारी चीज़ें प्लस हुई थी, जैसे ये रिलोकेशन बोनस आप देख रहे हो, रिलोकेशन बोनस ये भी मेरे को छः हज़ार रुपये मिला था। अब ये छः हज़ार रुपये रिलोकेशन बोनस भी इसमें ऐड हुआ था, क्योंकि अगर जो रिलोकेट नहीं हुए तो उनको तो नहीं मिला, पर जो हुए थे उनको मिला। फिर इसमें ना आपको ट्रेनिंग पीरियड में जो स्टाइफन है उसमें भी पीएफ कटता है, प्रोफेशनल टैक्स कटता है, सीएफ पीएफ मंथली कटता है, ये भी कटेगा, ठीक है। आपका डिडक्शन होगा two thousand two hundred fifty seven rupees और जो आपको नेट पेबल सैलरी मिलेगी चार हफ्ते की, चार हफ्ते की, छः हफ्ते का होता है आपका ट्रेनिंग, उसमें से चार हफ्ते की सैलरी मैं आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है, twenty nine thousand one hundred eighty eight rupees, ठीक है। फिर मई, ये जो आपकी दो हफ-, बचे हुए हफ्ते की सैलरी है जो four thousand six hundred thirty nine rupees है, क्योंकि इसमें मेरा एल ओ पी लग गया था चार दिन का, ठीक है। तो वो चार दिन मेरे कटे थे, तो इस वजह से फोर्टी टू ऐसा आया था मेरा सैलरी। फिर मैं बी डी ए के लिए हो गया था, क्योंकि मेरी सेल्स बहुत ही ज़्यादा धाकड़ थी, अच्छी थी, तो मैं बी डी ए के लिए प्रमोट हो गया था। बी डी ए में जब मैं प्रमोट हुआ तो मेरे को फर्स्ट मंथ में forty eight thousand seven hundred forty five rupees मेरे को इन हैंड नेट पेबल आया था, ठीक है। तो ये मेरा नेट पेबल था forty eight thousand seven hundred fifty, uh, seventy, forty eight thousand seven hundred forty five rupees, ठीक है। फिर जुलाई था, जुलाई के मंथ में मैंने फिर से बाजा फाड़ा, मैंने sixty five thousand nine hundred four rupees कमाया, उसमें से मेरे को वही सैलरी सेम आई। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिख रहा है ना nine thousand three hundred seventy one rupees का, ये मेरे को पहले ही दे दिया गया था, ठीक है। ये मेरे को पहले ही मिल जाता है मंथ के बीच में ही, तो इसलिए इसमें वो ऐड नहीं हुआ है, इस वैल्यू में ये ऐड नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको डिडक्ट करें हैं, यही वाले अमाउंट को, इसको यहाँ डिडक्ट करें। क्यों डिडक्ट करें? क्योंकि ये तो पहले से दे चुके हैं, अब ये फिर से क्यों देंगे? तो इस तरीके से मेरी sixty five thousand nine hundred four rupees salary मिली थी। ये वेरिएबल जो होता है ना तीन, तीन लाख का, उसी में से ये आता है, ठीक है।
क्योंकि सात लाख की तो फिक्स सैलरी है, तो फिफ्टी टू थाउजेंड तो आ ही रहा है, साथ में ये वेरिएबल से नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ऐसा आता है। फिर जो मेरा नेक्स्ट मंथ था अगस्त, इसमें मेरे को जो सैलरी मिली थी ना, वो मिली थी sixteen thousand, seven thousand, seven thousand rupees मेरा सेल्स का इंसेंटिव था, और ट्रांसपोर्ट अलाउंस सोलह हज़ार रुपये ट्रांसपोर्ट अलाउंस था। सोलह हज़ार रुपये में कौन घूमता है, किधर घूमता है, तो ये मेरे को आया था, ठीक है। फिर से यहाँ पे एडजस्ट हुई है अमाउंट, यहाँ पे एडजस्ट किया गया था, ठीक है, और जो बचा खुचा था वो मेरे को यहाँ पेमेंट में आ गया, ठीक है, fifty two thousand one hundred thirty four rupees. ये इतना ही मिलेगा, ये फिक्स्ड ही आएगा, ये सात लाख का है आपका। बाकी जो ऊपर वेरिएबल है वो ये है जो कि बीच में आ जाता है। तो twenty seven thousand three hundred ninety nine rupees सिर्फ डिडक्शन हुआ था मेरी सैलरी पे, twenty seven thousand rupees deduction करे थे, समझ रहे हो आप। तो इस तरीके से सैलरी आती है। ऊपर मैं दिखा देता यार आप लोगों को, पर मेरे को ऐसा ब्लर करते नहीं आता है ना वो। चलिए अच्छा दिखाता हूँ मैं, ठीक है, अब ब्लर करने की कोशिश करूँगा, हो जाए होप सो, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये Anurag Shrivastava sales thirty five, thirty one days, thirty one days, एक दिन की भी एल ओ पी नहीं लगी थी। लोग बोलते कटता है पैसा L O P loss of pay में, एक दिन की भी मेरे को नहीं लगी थी। तो ये था, ठीक है। होप सो आप लोग समझ गए होगे सब, है ना। तो इसी तरीके से काम करता है यानी, अ, सैलरी। और byjus में यानी आप पै-, काम कर रहे हो तो पैसे पैसे के लिए काम कर सकते हो, उसमें वर्क लाइफ बैलेंस कुछ भी वैसा कुछ भी चीज़ें नहीं है। बाकी पैसे तो कमाया हूँ मैंने फाड़ के। और ये जो ट्रिक्स है ना, ये मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ, जो जो चीज़ें हैं, तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लेना चैनल। कोई भी जॉब प्रोफाइल में हो गया आप, मैं वहाँ पे बताऊँगा कि आपको किस तरीके से काम करना है, ठीक है। तो जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी, और बहुत सारी चीज़ें लाता रहूँगा नई नई, ठीक है। जब तक के लिए thank you very much, bye bye, tata, see you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।